मैंने साढ़े चार सालों में बहुत कार्य किया है। बिजली को लेकर नए पावर हाउस बनवाए, विद्युतीकरण खूब करवाया, ट्रांसफार्मर की क्षमता वृद्धि खूब करवाई और 18 घंटे ग्रामीण और 22 घंटे शहरी क्षेत्रों में बिजली की आपूर्ति सुनिश्चित कराई।
बिजली की बिजली के बारे में आप बता रहे थे तो उसका जवाब बिजली के बारे में ये है कि बिजली इस बीच ख़ासतौर से इधर चार छः दस महीने से इतनी कम आ रही है कि लोग परेशान हैं, ख़ासतौर से किसान परेशान हैं। किसान परेशान है ना वो खेत में पानी दे पा रहा है, धान की फसलें ख़राब हो रही हैं और जो टाइम बिजली का जैसे ये वादे करते हैं कि 18 से 20 घंटा 22 घंटा हम लाइट देने, मुश्किल से 8 से 10 घंटा लाइट आ रही है, कहीं 6 घंटा आ रही है और उसके अंदर भी जो आ रही है तो ज़्यादातर लोकल फॉल्ट्स मिल जाते हैं, कहीं कुछ होता है। जब धान को या खेतों में सिंचाई नहीं होगी तो कैसे किसान खुशहाल रहेगा।
सड़कों के मामले में कौशाम्बी में विधानसभा चायल में जिस अमाउंट की कार्य हो चुके हैं और जितने कार्य स्वीकृत हैं, शायद 50 साल के टोटल बजट को इकट्ठा कर लीजिए तो उससे भी ज़्यादा काम करा दिए। टू लेन को फोर लेन, सिंगल लेन को टू लेन, सड़कों का चौड़ीकरण, सुदृढ़ीकरण, नवीन सड़कें, 808 करोड़ रुपए की प्रयागराज एयरपोर्ट से हमारे कौशाम्बी खासकर हमारे विधानसभा होते हुए 808 करोड़ की सड़कें, लगभग साढ़े उन्नीस सौ करोड़ की राम वनगमन मार्ग जैसी विशाल परियोजना जिसका गंगा का पुल मेरी विधानसभा में, नई सड़क ग्रीन बेल्ट में हमारी एक नई सड़क फोर लेन की हमारी विधानसभा से, इस तरीके से लगभग लगभग आप मान के चलिए करीब चौदह सौ रुपये की सड़कें, चौदह सौ करोड़ की सड़कें तो बनवा चुका हूँ। अभी तमाम सड़कें पाइपलाइन में है। बड़ी परियोजनाओं की जिनकी स्वीकृति प्राप्त है, जिसका शिलान्यास इसी महीने में प्रस्तावित है, वो सब सड़कों के मामले में मैंने रिकॉर्ड तोड़ काम कराए हैं।
जहां आप सड़कों के जाल की बात करते हैं, सड़कों के विकास की बात करते हैं, सड़कों की हाल ये है कि पूरे क्षेत्र में गड्ढा ही गड्ढा है। और ख़ास तौर से जो आप रोड, मेन रोड आती है, आप लेके ये भरवारी से या मनौरी से चायल के लिए, जिसके नाम से विधानसभा बना है, अगर उस रोड पे ज़्यादा आदमी चल ले तो उसकी कमर ख़राब हो जाए, उसकी गाड़ी ख़राब हो जाए, कोई टेढ़ा चलेगा, कोई सीधा चलेगा, लेकिन कोई भी रोड पूरी विधानसभा में सही नहीं है। अगर विधानसभा में, इस विधानसभा में किसी ने मतलब रोड का जाल बिछाया तो सन छियानवे से सन 2001 तक कांग्रेस के विधायक थे विजय प्रकाश जी, आदरणीय विजय प्रकाश जी, उन्होंने 125 जड़ों सड़कों का जाल बिछाया था और उस ज़माने में रामपुर खास और कटैया का दो पुल के निर्माण कराया था। इन्होंने कोई ऐसा काम नहीं किया। आप अभी चले जाएं और जाके मौके पे देख लें।
स्वास्थ्य में मैंने अपने सरायकेल सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र को कोरोना के संभावित तीसरी लहर को दृष्टिगत रखते हुए मैंने ऑक्सीजन पाइपलाइन 50 बेड का एक कोविड हॉस्पिटल तैयार करा दिया। प्लस हमारे जितने भी सीएससी हैं, पीएससी हैं, सब अच्छे तरीके से कार्य कर रहे हैं। स्वास्थ्य सेवाएं पहले से बहुत बेहतर हुई है।
आपने इनकी स्वास्थ्य की बात किया, स्वास्थ्य सेवाएं पहले से भी, पहले पूर्व की सरकारों में जो था उससे भी बदतर हाल है। ज़्यादातर क्षेत्र में आप चले जाइए, लोग परेशान हैं। ज़्यादातर लोग सरकारी अस्पतालों के बजाय प्राइवेट हॉस्पिटल्स में जाके अपना इलाज करा रहे हैं, क्योंकि इन्होंने कोई ऐसा इतना बड़ा ना अस्पताल बनाया, ना अस्पतालों की तरफ कभी रुझान किया।